तो दोस्तों आज हम बात करेंगे Coffee Day Enterprises के स्टॉक के बारे में Coffee Day Enterprises के स्टॉक में Next Trading Week के लिए कि लिए किया सपोर्ट एर रेजिस्टेंस देखने को मिल सकते हैं उसके बारे में आज इस वीडियों बात करेंगे हम अगर यहां पर श्टॉक की बात करें तो हम देखेंगे जो यह इस टॉक है यहां पर लगाता के लिए डाउन टेंड में देखने को मिल ला था पहले हमको यहां पर लगाता लोवर लोवर हाई वाला पैटर्न यहां पर देखने को मिल ला था लेकर फिर श्टॉक ने यहां breakout भी यहाँ पर देखने को मिला है, breakout की बात करें, जो यह stock है, यह पिछले एक लंबे समय से यहाँ पर लगाता है, 55.40 का जो यह level है, इसी के नीचे यहाँ पर trade कर रहा था, लेकर आज stock ना इसको भी यहाँ ब्रेक किया है, तो यहाँ से अभी हम इस stock में बात करें, अगर यह यहाँ से stock में 3G continue रहती है, तो यहाँ सब यह और 3G की condition में, हमारे भाद stock 58.90 का पहला यहाँ पर resistance देखने को मिलेगा, अगर stock इसको भी यहाँ ब्रेक करता है, यहाँ से हमको इस stock में again, 62.35, इसके बाद हमको यहाँ पर stock में 65, और अगर stock ने इसको भी यहाँ ब्रेक किया तो यहाँ से गरावट की condition में, हमारे पास यहाँ पर stock में 55.40 का पहला यहाँ पर support देखने को मिलेगा, अगर stock इसको ब्रेक करेगा, यहाँ से हमको इस stock में again, 49.65 तक के levels भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं, as the next step of support, तो यह stock में कुछ important levels हैं, आप इन पर ध्यान दे सकत कि उरीगो के वहाँ यहाँ पर पसके यहाँ देखने पर पसके लिए देखने बादू